Episode 5 की शुरुआत में उस लेडी को दिखाया जाता है, वो चिंतित थी। वो किसी को कॉल करती है और बोलती है, तुम्हें मैं अब भी याद हूँ, राइट? वो इंसान बोलता है, सो हम कहाँ मिल सकते हैं? फिर वही सीन दिखाया जाता है जहाँ पे episode 4 एंड हुआ था। चोई बोलता है, तुम ये इसीलिए कर रहे हो क्योंकि तुम डर रहे हो कि तुम मुझे मार दोगे, क्योंकि तुम एक वैम्पायर हो और मैं एक शुद्ध खून वाला इंसान। लेकिन तुमने मुझे बिल्कुल भी चोट नहीं पहुंचाई है क्योंकि तुम भी मुझे पसंद करते हो। फिर एक नया कैरेक्टर को दिखाया जाता है जिसका नाम है Kwon Hae Soo. वो लेडी इसी को कॉल की थी। वो स्कूल कैंपस में हियांग के लिए वेट कर रहा था। उसे देख के हेसु सोचता है, तुम अभी भी वैसे ही हो। फिर उसे पुकारता है। हियांग उसके पास आता है तो हेसु बोलता है, हम सदियों से नहीं मिले हैं, लेकिन तुम तो मुझे ग्रीड ही नहीं करना चाहते। हियांग बोलता है, मेरे साथ चलो। हेसु बोलता है, तुम्हारे पास अभी ज्यादा टाइम नहीं बचा, राइट? हियांग बोलता है, बातें करना बंद करो और मेरे साथ चलो, अगर तुम मरना नहीं चाहते हो तो। हेसु बोलता है, 10 साल ना मिलने के बाद क्या तुम सिर्फ यही कहना चाहते हो? फिर वहाँ पे चोई आता है और हियांग को पुकारता है। हेसु चोई को देख के हियांग से पूछता है, क्या ये वही है? हियांग उसका हाथ पकड़ के उसे लेके वहाँ से चला जाता है और चोई वहीं पे खड़ा होके देखता रहता है। फिर चोई क्लास में बैठ के सोच रहा होता है, क्या वो सच में मुझसे नहीं मिलना चाहता? फिर सोचता है, बिल्कुल नहीं, शायद वो सावधानी से कदम उठाना चाहता है। वो नहीं जानता होगा कि मैं ये सब जानता हूँ। फिर हियांग और हेसु को छत पे दिखाया जाता है। हेसु बोलता है, वो एक शुद्ध खून वाला इंसान है, राइट? हियांग बोलता है, तुम क्या चाहते हो? तुम इस बारे में इतना उत्सुक क्यों हो? हेसु बोलता है, अगर तुम इस बात से गिल्टी हो कि तुम नहीं पी सकते तो शेयर करते हैं, क्यों ना इसे एक साथ पीकर हम इंसान बन जाए। अंत में वो मर जाएगा, लेकिन तब तुम अकेले हत्यारे नहीं होगे। हम इंसान बन जाते हैं और तब तक एक दूसरे को सपोर्ट और भरोसा करते हैं, पहले जैसा। हियांग बोलता है, मैंने तुम्हें कहा था कि बकवास बंद करो, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। अगर तुमने उसको छुआ भी तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ये बोल के हियांग वहाँ से चला जाता है। फिर वो तीनों आमने सामने आते हैं। हेसु चोई के पास जाने लगता है तो हियांग उसे रोक देता है और बोलता है, मेरी बात याद है ना? हेसु बोलता है, ये पहली बार है जब मैं तुम्हें डरा हुआ देख रहा हूँ। फिर वो चोई के कंधे पे हाथ रखता है और बोलता है, हम पहले भी मिले थे, राइट? चोई हियांग को पूछता है, क्या ये तुम्हारा दोस्त है? हेसु बोलता है, हम दोस्त से कुछ ज्यादा है। चोई हियांग की तरफ देख रहा होता है और हेसु चोई की तरफ, और ये सीन यहीं पे कट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हियांग को उस लेडी के ऑफिस में बैठा हुआ दिखाया जाता है। वो लेडी उसे ब्लड का पैकेट देती है और बोलती है, मैंने इसे मुश्किल से पाया है। हियांग पूछता है, क्या तुमने उसे कॉल किया था? वो लेडी बोलती है, मैं और कोई रास्ता ना देख के उसे कॉल किया। हियांग कहता है, लेकिन वो लेडी बोलती है, तुम्हें मेरी जगह आके सोचना चाहिए। मेरा 30 साल का दोस्त मरने वाला है और उसके बचने का रास्ता है, लेकिन उसने मौत को चूज किया है। तुम क्या सोचते हो कि मुझे कैसा लग रहा है ये देख के? हियांग बोलता है अगर ऐसा है तो तुम्हें मुझे बोलना चाहिए था। वो लेडी बोलती है जीवित रहने के अलावा अभी कुछ भी मत सोचो। हियांग बहुत गुस्से में वहाँ से चला जाता है। फिर हेसू को दिखाया जाता है, वो दूर से चोई को फॉलो कर रहा होता है। फिर उस लेडी को कॉल करके बोलता है लगता है उस शुद्ध खून वाला के लिए वो फील करता है। वो लेडी बोलती है वो शायद गलती कर रहा है, अगर तुम शुद्ध खून वाले की खून से इंसान बनना चाहते हो तो तुम्हें उसका दिल जीतना होगा, इसीलिए शायद वो कंफ्यूज्ड है, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि तुम उसको गाइड करो वो विलुप्त हो जाने से पहले। फिर उस लेडी को अपना ही खून निकलता हुआ दिखाया जाता है। इससे पहले भी उसने हियांग को जो खून दिया था वो उसी की थी। उसके बाद हियांग को दिखाया जाता है, वो देखता है कि चोई उसके पास आया है, लेकिन फिर वो देखता है कि वो चोई नहीं हेसु है। हेसु बोलता है ये जगह कितना चेंज हो गया उस समय के बाद। हियांग थोड़ा इमोशनल हो जाता है। हेसु बोलता है तुम मरने वाले हो तो बस मुझे बताओ तुम्हें क्या हुआ। फिर वो हियांग का हाथ पकड़ता है और बोलता है हमारा रिलेशनशिप पहले ऐसा नहीं था, या फिर तुम अभी भी उस इंसिडेंट से बाहर नहीं निकल पाए, क्या तुम चाहते हो कि मैं कुछ करूं, बस मुझे बताओ। हियांग बोलता है तुम सही हो, हम पहले ऐसे नहीं थे, तुमने तब कुछ भी गलत नहीं किया था, मैंने ही उसे मार डाला था। तभी वही सीन दिखाया जाता है जब उसने असली हियांग को मार डाला था। जब वो रो रहा होता है तभी वहाँ पे हेसु आया था। कहानी प्रेजेंट में आती है। हियांग बोलता है लेकिन ये मुझे स्वीकार करने से नफरत था, इसीलिए मैं इससे भाग रहा था, लेकिन तुमने मुझे वो करते हुए पकड़ा जो मैं सबसे छुपाना चाहता था। हेसु बोलता है तो क्या हुआ, उसका इससे क्या लेना देना, कि तुम अब मरना चाहते हो। हियांग बोलता है मुझे डर है कि ये फिर से दोहराएगा, मुझे डर लगता है। हेसु बोलता है क्या ये इसीलिए कि तुम उस लड़के को पसंद करते हो। फिर हेसु उसका हाथ पकड़ता है और बोलता है जाग जाओ ओके। हियांग तभी मुड़ता है तो हेसु उसको पीछे से पकड़ लेता है और बोलता है सब ठीक हो जाएगा, और ये सीन यहीं पे कट हो जाता है। फिर हेसु और उस लेडी को आमने सामने बैठा हुआ दिखाया जाता है। वो लेडी अपना हाथ छुपाने की कोशिश कर रही होती है जहाँ से उसने ब्लड निकाली थी। हेसु उस टाइम को याद करता है जब वो चोई से मिला था। फिर बोलता है अगर वो हमारे रास्ते में आता रहा तो उसे मार डालो, और मुस्कुराता है। यहीं पे एपिसोड फाइव एंड हो जाता है। एपिसोड सिक्स की शुरुआत में दिखाया जाता है चोई एक कोल्ड ड्रिंक की कैन खोलते हुए उसका हाथ कट जाता है और वहाँ से खून निकलने लगता है। तभी वहाँ पे हियांग आता है। खून को देख के उसकी आंखें नीली हो जाती है, उसके अंदर का वैम्पायर जाग रहा होता है। फिर वो खुद को कंट्रोल करता है और वहाँ से चला जाता है। वो थोड़ा दूर जाके बैठ जाता है, उसकी तबीयत बहुत खराब होने लगता है। फिर वहाँ पे चोई आता है और उसे बोलता है पियो इसे। हियांग बोलता है क्या? चोई बोलता है क्या ये मेरे खून की स्मेल के कारण नहीं हुआ? हियांग बोलता है जाओ यहाँ से। चोई बोलता है जब तक यहाँ पे कोई नहीं आता बस पी लो। हियांग बोलता है क्या तुम मुझसे मजाक कर रहे हो? चोई बोलता है नहीं, मैं सीरियस हूँ, मैं तुमको जितना चाहूँ उतना दे सकता हूँ, गो फॉर इट। हियांग उसको दूर हटा देता है और बोलता है इसीलिए मैं तुमसे नफरत करता हूँ, क्या तुम सब कुछ इतना इजी समझते हो? बच्चों की तरह बातें मत करो। और फिर हियांग वहाँ से चला जाता है और चोई उसके पीछे जाने लगता है और हेसु दूर से ये देख रहा होता है। फिर उस लेडी को दिखाया जाता है, वो हेसु की वो बातें याद करती है कि अगर वो हमारे रास्ते में आता रहा तो उसे मार डालो, और बोलती है ये मुझे पागल बना देगा। फिर सीन चेंज होता है, चोई कहीं पे बैठा हुआ था, तभी वहाँ पे हेसु आता है। वो चोई को बोलता है मैं तुमसे मिलने चला आया। फिर वो चोई को अच्छे से देखता है और बोलता है अभी मुझे पता है Jun Ho को इस तरह की चीजें पसंद है। चोई बोलता है तुम किस बारे में बोल रहे हो? हेसु बोलता है मैंने सुना है कि तुम्हारा खून बहुत अच्छा है। फिर वो उसके पास आके बोलता है शुद्ध खून। चोई बोलता है तुम क्या कर रहे हो, क्या Jun Ho ये जानता है? हेसु बोलता है क्यों? चोई बोलता है तुम उसके साथ इतना अच्छा नहीं लग रहे थे, क्या तुम मेरे साथ ऐसा बिहेव कर सकते हो? हेसु बोलता है इंटरेस्टिंग। चोई बोलता है अगर तुम्हें और कुछ कहना नहीं हो तो मैं अब जाऊंगा। हेसु बोलता है तुम अपने आप को समझते क्या हो, मुझे लगता है कि तुमने गलत समझ लिया। एक शुद्ध खून वाला इंसान वैम्पायर्स के लिए सिर्फ खाना होता है, अगर वो इसे खाएंगे तो वो इंसान बन सकते हैं। ये वास्तव में बहुत कीमती है, इसीलिए Jun Ho तुम्हें इतना छुपा रहा है और इतना प्रोटेक्ट कर रहा है। और वो हंसता है, फिर बोलता है अगर तुम्हें ये गलतफहमी हुआ कि वो तुम्हें प्यार करने लगा है तो ये तुम्हारे लिए बहुत बुरा है। चोई बोलता है क्या तुम भी एक वैम्पायर हो? हेसु उसका गर्दन पकड़ के उसको एकदम करीब ले आता है और बोलता है मुझे पसंद है इंसानों का डर जाना, मैं चाहता हूँ आहिस्ता आहिस्ता उन लोगों से खेलना। फिर उसे छोड़ देता है और बोलता है मैं सौ साल से Jun Ho के साथ हूँ और आगे भी रहूंगा, क्योंकि सिर्फ मैं हूँ जो उसे समझता है, मैं वो नहीं जो सिर्फ उसे जानता है कुछ ही महीनों से। चोई बोलता है ये उस टाइम के बारे में नहीं है जो आप लोग साथ बिताते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सौ साल हो या कुछ दिन, ये उसके दिल का मामला है। हेसु बोलता है तो? चोई बोलता है मैं Jun Ho को पसंद करता हूँ और उसके साथ अभी जो है वो मैं हूँ, तुम नहीं। फिर चोई वहाँ से चला जाता है और हेसु बहुत गुस्से में होता है। फिर सीन चेंज होता है, चोई हियांग के कमरे में सो रहा होता है और हियांग उसके पास बैठा हुआ उसे देख रहा होता है। फिर हियांग उसे पुकारता है, चोई आंखें खोलता है। चोई हियांग से पूछता है क्या तुम ठीक हो? हियांग बोलता है मैं ठीक हूँ, तुम यहाँ क्यों आए? चोई बोलता है जब कोई मरीज तुम्हारे सामने है तो तुम कुछ भी ना देखने का नाटक कैसे कर सकते हो? तुमने पहले कभी किसी के साथ ऐसा बिहेव नहीं किया है ना? हियांग बोलता है हाँ। चोई बोलता है तुमने मुझे हग किया जब मैं नींद में था और उस हग में इतना गर्माहट था तो मैं ये जाने बिना सो गया। हियांग बोलता है तुम्हें घर जाना चाहिए, नहीं तो तुम्हारा भाई वरीड हो जाएगा। तभी चोई की पेट से आवाज आता है। चोई बोलता है क्या मैं कुछ खा के फिर जाऊं? फिर स्कूल का सीन दिखाया जाता है। हेसु स्कूल में आया हुआ होता है और उस लड़के को दिखाया जाता है पहले दिन हियांग ने जिसका खून पिया था। हेसु उस लड़के से पूछता है, क्या तुम चोई मिन हियांग को जानते हो? वो लड़का कहता है, हाँ, हम सेम डिपार्टमेंट में हैं। फिर चोई को दिखाया जाता है, वो छत पे आता है और उसके सामने हेसु खड़ा हुआ होता। एक्चुअली हेसु ने उस लड़के को बोला था चोई को बोलने के लिए हियांग उसको छत पे बुला रहा है। चोई बोलता है, तुमने मुझे बुलाया? हेसु बोलता है, मैं जानता हूँ ये थोड़ा बचपना है, लेकिन ये सबसे आसान तरीका था। चोई बोलता है, तुम ये सब करके क्या हासिल कर लोगे? हेसु बोलता है, ये कुछ हासिल करना नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ है जो मैं खोना नहीं चाहता। चोई बोलता है, पिछली बार तुमने कहा था कि मैंने गलत समझा, राइट? मुझे लगता है कि तुमने गलत समझा है, Jun Ho कभी तुम्हारा था ही नहीं। फिर हियांग को दिखाया जाता है, वो लड़का उसे देख के बोलता है, तुम यहाँ, तुमने चोई को पहले छत पे बुलाया था तो मैंने सोचा कि तुम छत पे होगे। हियांग बोलता है, मैंने किसने कहा? वो लड़का बोलता है, तुम नहीं जानते, किसी ने मुझसे कहा कि तुमने ऐसा बोला है, इसीलिए मैं चोई को बोला छत पे जाने के लिए। हियांग को समझ में आ जाता है और वो भाग के छत पे जाता है और यहीं पे एपिसोड सिक्स एंड हो जाता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Love you guys, bye.